बिहार नगरपालिका संशोधन विधेयक के विरोध के बाद बिहार सरकार को अपने फैसले में बदलाव करना पड़ा। बिहार में ज्यादातर मेयर और डिप्टी मेयर बीजेपी समर्थित माने जाते हैं और जब वे ही विरोध में आ गए तो बिहार नगरपालिका संशोधन अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने में होने वाली कठिनाइयों की समीक्षा की गई और संशोधन का ऐलान किया गया है। देखिए क्या चल रहा।
नगर निकायों के प्रतिनिधि पटना में जुटे थे सरकार के एक फैसले के खिलाफ। विरोध था बिहार नगरपालिका संशोधन विधेयक का। विपक्ष लगातार बिहार में अफसरशाही के हावी होने का आरोप लगाता रहा है, लेकिन अब यही आरोप लगा रहे हैं नगर निगमों के मेयर, डिप्टी मेयर और चुने हुए पार्षद, और निशाने पर हैं नगर विकास विभाग। इस बैठक के बाद सरकार हरकत में आई। नगर विकास विभाग ने अपना फैसला बदला। मंत्री ने बताया कि क्या बदलाव किया गया है।
पहले तो ये ध्यान में रहे कि इस पूरे बिल में जो मुख्य विषय थे, जो मेयर, नगर परिषद के अध्यक्ष और उन्हीं को संरक्षित किया गया था, जो पाँच साल के लिए वो चुनाते थे, हर दो साल में उनके विरुद्ध जो अविश्वास प्रस्ताव लाता, लाया जाता था, सबसे पहला इस बिल में उनको इससे सुरक्षित किया गया है कि दो साल में आपके खिलाफ कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं आ पाएगा। तो ये कहना कि ये बिल उनके विरोध में था, ये गलत है। बिल के कुछ पार्ट पर जिनके, जिस पर उनको आपत्ति थी, उसको हम लोगों ने संशोधित किया। जैसे कि दिया गया था कि नगर पालिका के मेयर या अध्यक्ष को के साथ पर्यवेक्षण का काम कार्यपालक पदाधिकारी करेंगे। इसको हम लोगों ने चूंकि पॉलिसी बनाने का काम जनप्रतिनिधियों को करना चाहिए, तो हम लोगों ने इसको परिवर्तित करके पर्यवेक्षण का काम फिर से स्टैंडिंग कमेटी को दिया है, जिसके अध्यक्ष मेयर या नगर परिषद के अध्यक्ष होते हैं। दूसरा संशोधन जो हम लोगों ने किया कि जो सात दिन का उन लोगों का कहना था कि सात दिन के अंदर हम इतना जल्दी नहीं कर सकते हैं, मतलब प्रोसीडिंग की कॉपी को, और उसमें सिग्नेचर का विषय था, तो दोनों को हम लोगों ने शिथिल किया और हम लोगों ने नए ऑर्डर निकाले हैं कि संशोधित करके कि पंद्रह दिन के अंदर आपको स्टैंडिंग कमेटी की और बोर्ड की बैठकों की प्रोसीडिंग निर्गत करनी होगी करनी होगी।
दरअसल जनप्रतिनिधियों को डर था कि कानून से मेयर और डिप्टी मेयर के वे सभी अधिकार छिन जाएंगे जिनके आधार पर ये पद प्रभावी माने जाते हैं। साथ ही ये शिकायत भी थी कि कानून से हर सफलता का श्रेय नगर विकास विभाग को मिलेगा, जबकि नाकामी मेयर और डिप्टी मेयर के हिस्से आएगी।
देख ही रहे हैं कि सरकार हम लोग की पूरा अधिकार सबको छीन लिया गया है। हम लोग जब सब अधिकार ही छीन लिया गया है तो हम लोगों को मेयर नहीं रहना चाहिए। सरकार को पहले सोचना चाहिए कि मेयर का चुनाव करे ही करे ही नहीं। वही लोग अपना चुनाव मेयर चाहे कोई जो चीज़ था सो वो लोग अपना पहले करते हैं। अब हम लोग का सब अधिकार छीन लिया गया है तो हम लोग क्या करें।
मेरा ये मानना है कि जो नगर पालिका संशोधन विधेयक 2024 सदन में पारित हुआ, वो पूर्ण रूप से नगरपालिका के स्वायत्तता को खत्म करने वाला विधेयक था। नगरपालिका के स्वायत्तता पर हमला करने वाला विधेयक था। धारा 27 में ये था कि मुख्य पार्षद के पर्यवेक्षण के अधीन नगरपालिका प्रशासन चलाने का कार्य नगर आयुक्त करेंगे। ये जो विधेयक आया, इसमें मुख्य पार्षद के पर्यवेक्षण के अधीन को हटा दिया गया, विलोपित कर दिया गया।
अगर मैं ये कहूँ कि स्टेट में अगर पदाधिकारी स्टेट चलाना शुरू कर दें तो क्या उनको कबूल होगा? तो आज नगर पालिकाओं में जिस तरह से वह पदाधिकारियों का शासन चलाना चाह रहे हैं, ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। सीधी सीधी बात है, पदाधिकारियों को आगे रख करके नगर पालिकाओं के धन को लूटने का एक साजिश है।
जब विरोध हुआ तब नगर विकास विभाग बैकफुट पर आया। अब ठोस कचरा प्रबंधन की दर का निर्धारण निकाय करेगा। नगर निकायों में पर्यवेक्षक की तख्ती स्थायी समिति के अध्यक्ष को दे दी गई है। नगर निकाय और जिला परिषद की बैठक के निर्देशों को पंद्रह दिनों में सार्वजनिक करना होगा। नगर निकाय की योजना का पर्यवेक्षक एग्जीक्यूटिव अफसर को बनाया गया था, जिसे बदलकर मेयर और मुख्य पार्षद को दिया गया है।
ठोस अपशिष्ट प्रबंधन में पहले भी राज्य सरकार ने निर्णय जो लिया था बिल के अंतर्गत, उसमें था कि नगर पालिका या राज्य सरकार करेगी उसके दर का निर्धारण और क्रियान्वयन का, तो राज्य सरकार या नगर निगम करेगी और अंतिम निर्णय राज्य सरकार लेगी। तो राज्य सरकार ने अपने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत निर्णय लिया है कि ठोस अपशिष्ट प्रबंधन का क्रियान्वयन और उसके दर निर्धारण काम नगर पालिका करेगी। ये तीन विषय थे। चौथा था जनसाधारण को जो सुनने की व्यवस्था, जिसे बड़ी संख्या में लोग निगम की बैठकों में चले जाते थे और निगम की पूरी कार्रवाई सही ढंग से नहीं संचालित होती थी। इस पे हम लोगों ने उनसे भी सुझाव लिया और सुझाव लेने को हम लोगों ने पूरी तरह से इसको रोका था, लेकिन उनका कहना था कि कुछ लोग, तो हम लोगों ने देखा कि विधानसभा में और संसद में जिस प्रकार से सीमित संख्या में दर्शक दीर्घा में लोग बैठ सकते हैं, उसी को हम लोगों ने यहाँ भी लागू किया है।
सरकार ने फैसला बदला जनप्रतिनिधियों के विरोध के बाद। हालाँकि मंत्री इससे इनकार करते हैं और जनप्रतिनिधियों को पूरा अधिकार देने की बात कर रहे हैं। सरकार के इस फैसले से टकराव टल गया है और उम्मीद है कि सरकार के इस फैसले से भ्रष्टाचार पर लगाम लगेगा और काम भी सुचारू तौर पर चल पाएगा। kashish news के लिए पटना से गौतम और प्रीतम की रिपोर्ट।
समय हो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटते हैं, बने रहिए हमारे साथ।